Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे जीव के बारे में जिसे अगर धार्मिक रूप से देखें तो मां गंगा और वरुण देवता के वाहन के रूप में माना जाता है, जिसका उल्लेख और जिसके एविडेंसेस हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेके बाबरनामा तक मिलते हैं और जिसके फॉसिल्स हमें हिमालय शिवालिक्स से लेके नर्मदा वैली तक मिले हैं। नमस्कार, hello and welcome. My name is Bhuvan Apoorva Jha और आज के चर्चा का विषय है घड़ियाल या मोर स्पेसिफिकली gharial Conservation. इससे पहले कि हम ये अपना डिस्कशन शुरू करें, अगर आपको मेरे साथ जुड़ना है मेरे टेलीग्राम चैनल पे या मेरे साथ मेरे इंस्टाग्राम चैनल पे आप जुड़ना चाहते हैं, quickly go ahead, you can get in touch with me on my channel that goes by the name of Bhuvan Study I Q, same नाम से इंस्टाग्राम पे, और वहीं पे मैं आपके लिए इस पूरे वीडियो का पी डी एफ भी आपके लिए अवेलेबल कर दूंगा। चलिए शुरू करते हैं। पर बिफोर we understand कि घड़ियाल और घड़ियाल Conservation, काफी लोगों को ये डिस्कशन शुरू करने से पहले ये डाउट होगा कि आखिरकार घड़ियाल और क्रोकोडाइल और ये सब में डिफरेंसेस क्या होते हैं। तो चलिए पहले वो शंका को दूर करते हैं। इंडिया में, भारत में अगर हम देखेंगे तो हमें तीन तरह के इस तरह के जीव हमें मिलते हैं, राइट। उनमें से एक है घड़ियाल, दूसरे क्या है फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल जिसे हम कहते हैं मगर क्रोकोडाइल, और तीसरा है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल। ठीक है, अब हमारा घड़ियाल डिफरेंट कैसे है, इसे हम समझते हैं एक फिश ईटिंग क्रोकोडाइल की तरह। यह नॉर्मली फिशेज में इंटरेस्ट रखता है और आप इसे पहचान कैसे सकते हो? अगर आप दूर से इन तीनों को मैं आपके सामने रख दूं, आप कैसे मुझे बता पाओगे कि घड़ियाल कौन सा है? देखिए, एक इसका स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक है कि इसके स्नाउट या इसके नोज के सामने आपको इस तरह का एक फॉर्मेशन मिलेगा, एक बल्बस फॉर्मेशन। क्योंकि ये घड़ा के जैसा दिखता था इसलिए इसका नाम, वेल गांव देहात से शुरू होते होते इसका नाम घड़ियाल पड़ गया। ठीक है, तो this is the story of gharial. पर यह समझना जरूरी है कि इन तीनों का environment के पर्सपेक्टिव से जब हम देखते हैं तो क्या तीनों इक्वली थ्रेटेंड हैं? क्या तीनों इक्वल चैलेंजेस फेस कर रहे हैं? जी नहीं। घड़ियाल जो है Critically Endangered की श्रेणी में आता है, which means कि इसका जो थ्रेट लेवल है, इसका जो रिस्क है, इसका जो वल्नरेबिलिटी है वो काफी हाई है। मगर on the other hand let less से endangered than the gharial, और सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल तो बहुत आराम से आपको मिल जाएगा। So if you look at the population distribution, आप देखेंगे घड़ियाल रफली हमारा साढ़े छह सौ से हजार के बीच में हमारा पॉपुलेशन एस्टिमेशन रहता है। At the same time magar is around नौ हजार के आसपास, और सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल काफी है इन the number में, which is why you will find कि आई U C N के रेड लिस्ट में भी यही चीज रिफ्लेक्ट होता है। वहां पे हमारा घड़ियाल है Critically Endangered, मगर यानी कि जो फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल वो है वल्नरेबल, और सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल को हमें लीस्ट कंसर्न का दर्जा दिया है।
तो अब आप कह रहे होंगे कि भाई ऐसा क्यों, तीनों चलो दिखते तो मोर और लेस सेम है, why is it कि एक Critically Endangered है? What is the threat perception, क्या है प्रॉब्लम? सो वो समझते हैं, पर यह भी आपको समझना जरूरी है that in this entire conversation around gharial, right my friends, इनका जो हैबिटेट्स है ये थोड़ा अलग अलग है, ये हैबिटेट शेयर नहीं करते। हैबिटेट मतलब आपका physical address in the environment. देखिए जब हम पी टू आई के क्लासेस करते हैं, prelims to interview classes, study I Q का जो बैचेस चलता है UPSC के एग्जामिनेशन के लिए, वहां पे ये एक बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है, एक फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है जो शायद आपको पहले दो तीन क्लासेस में बहुत डेप्थ में समझाया जाएगा कि what is an habitat, what is an ecosystem, habitat और नीश में फर्क क्या होता है। पर हैबिटेट एक जनरल व्यूअर के लिए अगर मैं आपको समझाना चाहूं तो habitat is nothing else than the physical address of an organism, right? वो कहां पे स्थित है। तो आप देखेंगे कि हमारा जो घड़ियाल है, we find it more in our fresh water sources. खारे पानी में ये मिलता नहीं है, ये फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल जैसा समझिए, इसलिए ये फिशेस पे ज्यादा डिपेंडेंट है। एट the same time हमारा जो मगर है, जो फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल है, ये ना सिर्फ हमें फ्रेश वाटर में मिलेगा बट हमें ब्रैकिश से एस्टुअरीन एरियाज में भी मिल जाएगा। And then you have the third the third classification, the salt water crocodile, which obviously आप समझ पाएंगे कि सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल मतलब ये मुझे सैलिनिटी वाले वाटर में मिलेगा, राइट right? सो ये तीनों का डिफरेंशिएशन हम समझ लिए हैं। Now let's go forward and understand what is the significance of the gharial. जैसा मैंने आपको कहा, इसका उल्लेख हमारे हिस्ट्री में काफी प्राचीन काल से है। सो, जो पहला आप इमेज देख रहे हैं, that is the seal that has been taken from the Indus Valley civilization. Similarly आप देखते हैं सांची स्तूप में भी, वहां पे भी इसके इंग्रेविंग्स, इसके इंस्क्रिप्शंस, इसके जो पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन है that is found there. And you will also find कि बाबरनामा में बाबर ने लिखा है कि गाजीपुर के पास उसके जो सैनिक थे उसको घड़ियाल का सामना करना पड़ा था। तो आप समझ सकते हैं कि ये बहुत पुराने टाइम से हमारे लैंड पे स्थित है। तो आखिर प्रॉब्लम क्या हुआ फिर, ऐसा क्यों हुआ कि घड़ियाल Critically Endangered हो गया? What were the reasons? So let's go ahead and understand पहले कि प्रॉब्लम हुआ क्या। जैसे कि आपको पहले मैं हिस्टोरिकल डिस्ट्रीब्यूशन दिखाता हूं। हिस्टोरिकली आप समझ गए होंगे कि इंडस वैली से लेके, इंडस का पूरा डेल्टा से लेके up until my Irrawaddy, Myanmar तक यह पहले पाया जाता था। पर उन्नीस सौ सत्तर के दशक तक आते आते देखा गया कि almost ninety six percent decline in population was registered.
सोचिए आप, कहां इंदस वैली, कहां इंदस रिवर पूरा का पूरा, कहां इरावती, ऑलमोस्ट आप म्यांमार, मतलब totally in Myanmar, right from say your north west to your extreme east, पूरा डिस्ट्रीब्यूशन था मेरे घड़ियाल का। और इवेंचुअली आज के टाइम पे हम देखते हैं कि ये सीमित रह गया है कुछ गैंजेटिक प्लेन्स के आसपास के एरियाज में। आप देखेंगे रामगंगा में मिल जाता है, गंगा में मिल जाएगा ये आपको, चंबल में मिलेगा, पार्वती रिवर, यमुना, कोशी, नेपाल के चितवन नेशनल पार्क, ठीक है। So these are the areas. काफी इसका डिस्ट्रीब्यूशन घटा है, हैबिटेट रेस्ट्रिक्शन हुआ है। तो क्यों हुआ है, what were the reasons? वो रीजंस आइडेंटिफाई करते हैं friends, and you will not be surprised. सबसे पहले देखेंगे इसका कि एक ओवर हंटिंग का एक प्रेवलेंस uh, देखा गया, मान्यताएं जुड़ी हुई इसके साथ कि हाँ इसका ये खाने से आपको ये शक्ति मिलेगी, तो इसका हंटिंग के लिए एक मार्केट ऑलरेडी तैयार था, which means gharial was an easy target. Similarly it also faced issues of egg collection. इसके एग्स, क्योंकि ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल है, तो इसके एग्स जो है इसको भी बहुत डिमांड में रखा गया, not just from humans. ऐसा नहीं है कि सिर्फ मानव जाति इसके एग्स में इंटरेस्टेड है। आप देखेंगे फीरल डॉग्स, वो भी इनके एग्स को अटैक करते हैं। एसेंशियली क्या होता है, जब आपके एग्स डिमांड में हो, जहां से कि आपका नेक्स्ट जनरेशन ऑफ घड़ियाल आना है, ऑब्वियसली आपका पॉपुलेशन डिक्लाइन होना शुरू होगा। सिमिलरली you find कि killing for indigenous medicine and the construction of dams and barrages, ये तीनों जो रीजंस आप देख रहे हैं friends, dams, barrages, sand mining and changes in river course, इनको हम थोड़ा डिटेल से देखेंगे आज। पर मोर और लेस इतना समझिए कि घड़ियाल जो है उसको रिवर और रिवर के पास का जो एरिया जिसे हम कहते हैं रिवर बैंक, वो उस दोनों चीज उसके लिए इंपॉर्टेंट है। ये दोनों उसका हैबिटेट का पार्ट है, उसका फिजिकल एड्रेस है, उसका फिजिकल लोकेशन है। Which means अर्थात कि अगर मुझे घड़ियाल बचाना है तो मुझे ना सिर्फ नदी बचाना है, बट पास के जो रिवर बैंक्स हैं, जो रिवर का जो नदी का तट है, वो भी बचाना है। ठीक है, तो now once you have understood the reasons, आप समझ पाएंगे कि क्यों ये आज के टाइम पे Critically Endangered है भारत में। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि भारत सरकार ने इस पूरे प्रॉब्लम को एड्रेस करने के लिए क्या किया। और इसका सबसे पहला उदाहरण आता है उन्नीस सौ पचहत्तर में, the Indian crocodile conservation project. यह प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया विद the goal कि हम ये जो तीनों टाइप के घड़ियाल हमने आपको अभी आइडेंटिफाई कराया, हमारा घड़ियाल प्लस हमारा फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल और सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, हम इन तीनों के नंबर में इजाफा करेंगे। We will go ahead and increase the numbers of these particular species.
Right my friends, अब between seventy five and eighty two ये तो था हमारा मिशन एम। उसके बाद कैपेसिटी बिल्डिंग, मतलब आपने क्या क्या स्टेप्स लिए, how did you go ahead to create the capacity to achieve this. उसके अंतर्गत सबसे पहले कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज क्रिएट किए गए, कुछ safe spaces for gharials were created. साथ ही साथ फोकस दिया गया घड़ियाल ब्रीडिंग सेंटर्स पे। सोलह घड़ियाल ब्रीडिंग सेंटर्स फाइनली एस्टैब्लिश किए गए। कुकरेल इन लखनऊ उनमें से सबसे प्रमुख बन के उभरा। फ्रेंड्स, यहां पे एक छोटा सा पॉज लेते हैं और अब समझते हैं एक क्रिटिकल कॉन्सेप्ट। यहां पे फोकस रहा इनिशियली कैप्टिव ब्रीडिंग पे। कैप्टिव ब्रीडिंग अर्थात कि आप घड़ियाल को छोटे से बड़े तक रेज करोगे, उसको बड़ा करोगे कहीं एक बाड़े के अंदर, और उसके बाद after a certain point of time आप उसको वाइल्ड में छोड़ेंगे। ये कैप्टिव ब्रीडिंग का कॉन्सेप्ट थोड़ा डिटेल में समझते हैं। सो कैप्टिव ब्रीडिंग में क्या है कि पहले आप एक ब्रीडिंग स्टॉक लेते हो, एक हेल्दी मेल और एक हेल्दी फीमेल, जो वाइल्ड से आप कैप्चर करते हो और उन्हें लेके आते हो से आर्टिफिशियल या मैन मेड इंक्लोजर के अंदर। वहां पे फाइनली आप पेयर कराते हो based on receptivity, which pair wants to mate. Once the breeding is done, once you have got the eggs, जब आपको अंडे मिल गए हैं, उसके बाद उन्हें सेफली इंक्यूबेट करना वो भी एक क्रिटिकल इशू बन जाता है। देखिए छियानवे परसेंट ऑफ the population घटा था। अगर हम वाइल्ड में छोड़ते शायद हो सकता था ये आज तक, जैसे चीता का हमने देखा है कि चीता लुप्त हो गया, हो सकता था कि घड़ियाल भी उसी रास्ते निकल जाता। इसीलिए ये स्ट्रैटेजी अपनाई गई कि आप जल्दी से जल्दी घड़ियाल के पॉपुलेशन को इंक्रीज कर सके। इसलिए कैप्टिव ब्रीडिंग के अंतर्गत आप एग्स को पहले आप इंक्यूबेट करेंगे, वो एग्स हैच होंगे, उसके बाद जो छोटे घड़ियाल निकल के आएंगे उनको आप पालन पोषण, उनके हेल्थ केयर करेंगे, मेकिंग श्योर कि वो एक पर्टिकुलर साइज का हो जाए, एक डायमेंशन का हो जाए, और इवेंचुअली वाइल्ड में रिलीज करने से पहले थोड़ा सा बेसिक एवोल्यूशनरी ट्रेनिंग देने की कोशिश करेंगे ताकि वो वाइल्ड में अपना पेट भर सके। यहां पे तो आदत पड़ जाएगी कोई ना कोई खिलाने का, एटलीस्ट वहां पे जो जाके अपना फिशेज मार के वो अपने आप को रख सके। तो ये है हमारा कैप्टिव ब्रीडिंग का कॉन्सेप्ट, और ये कॉन्सेप्ट काफी हद तक सक्सेसफुल भी था, पर क्या पूरा का पूरा सक्सेसफुल था? हमने देखा कि आपका घड़ियाल का पॉपुलेशन इंक्रीज किया ओवर the time. काफी सारे कैप्टिव ब्रीडिंग के through around five thousand gharials were released into the wild. पर कुछ दिन सर्वे किया गया और देखा गया कि जो घड़ियाल रिलीज किए गए हैं वाइल्ड में वो रिप्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, मतलब हमारा नेक्स्ट जनरेशन ऑफ घड़ियाल नहीं आ रहा है।
Right right? तो अब देखते हैं कि इसके चलते इश्यूज क्या हुए। This is the question that I want you to focus right now friends, कि ये approach of captive breeding short term success तो लाया, पर क्या लॉन्ग टर्म सक्सेस लाया, ये समझना जरूरी है। अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं एक इंपॉर्टेंट इवेंट जो उभर के आता है साल दो हज़ार सात और साल दो हज़ार आठ के बीच। इस दौरान सौ से ज्यादा घड़ियाल मारे जाते हैं, स्पेसिफिकली चंबल रिवर में। चंबल रिवर जो विंध्यास से निकल के फाइनली नॉर्थवर्ड्स जाता है। एंड you find कि before in the last forty kilometres of Chambal river, वहां पे करीब सौ घड़ियाल के से डेड बॉडीज रिकवर किए जाते हैं। काफी सारे थियरीज लॉन्च होते हैं, a lot of survey is done, a lot of analysis, research is done to figure out कि आखिरकार what went wrong, हुआ क्या। सौ घड़ियाल मरना is not a small thing. और फाइनली एनालिसिस के बाद ये उभर के आता है कि आपके रिवर में पोल्यूशन के चलते फिशेस जो हैवी मेटल्स कंज्यूम कर रहे थे, बायो एक्यूमुलेट कर रहे थे। उसके बाद घड़ियाल्स उन फिशेस को खाते थे जिन फिशेस में cadmium, aluminium, manganese, copper, chromium, ये सारे जैसे हैवी मेटल्स और एलिमेंट्स मौजूद थे। And thus your gharials were dying. अब आप समझिए, फोकस था कैप्टिव ब्रीडिंग पे, मतलब नंबर्स इंक्रीज करना है। पर अब ये क्राइसिस उभर के आया, मतलब अब स्ट्रैटेजी में थोड़ा सा चेंज लाने की जरूरत है। और यही चेंज देखा गया कि after this particular unfortunate event the entire focus shifted कि अब कैप्टिव ब्रीडिंग के साथ साथ हम इकोसिस्टम रेस्टोरेशन पे भी ध्यान देंगे। ये सिर्फ इनपुट डालने से नहीं होगा, वहां पे लोकल एरिया कंडीशंस भी आपको वायबल बनाने पड़ेंगे, ठीक बनाने पड़ेंगे, राइट my friends. इसलिए उनमें से एक इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी उभर के आया, वो है सैंड एडिशन, ठीक है, जिसे हम सैंड बैंक्स भी कह सकते हैं। अब देखिए, जैसे मैंने आपको इनिशियली वीडियो में कहा था, हमारे घड़ियाल के लिए ना सिर्फ रिवर इंपॉर्टेंट है पर रिवर बैंक भी। और ये this is the thing that you find, ये जो रिवर के साइड पे बैंक्स पे ये पड़े रहते हैं, धूप सेकते रहते हैं, ये एक्चुअली इनकी नीड है। घड़ियाल है एक cold blooded animal, temperature regulation इसका इंपॉर्टेंट फैसेट है। ठंड में गर्म, गर्म में ठंड, इसे अपना टेम्परेचर रेगुलेट करना पड़ता है, which means it needs a safe space by the side of the river. But given कि अब इंक्रीज्ड अर्बनाइजेशन हो रहा है, पॉपुलेशन प्रेशर हो रहा है, साथ ही साथ रिवर्स में आपका डिस्चार्ज हो रहा है, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स जा रहे हैं, राइट my friends, तो अब आप समझ सकते हैं कि घड़ियाल क्यों थोड़ा थ्रेट पे है। और इसीलिए you found that the Madhya Pradesh government and the various other governments at all levels, चाहे वो ब्लॉक पंचायत हो, डिस्ट्रिक्ट लेवल हो, all of them came together with this strategy. And one of this included the one of the part of the strategy was कि हम इस तरह के आर्टिफिशियल सैंड बैंक्स बनाएं जहां पे कि ये नेस्टिंग ऑफ the gharial possible हो।
एक बार नेस्ट करेंगे, एक एक, एक बार एक स्टेबिलिटी अचीव होगा, एंड then probably आप एक सेफ स्पेस बना रहे हो अपने घड़ियाल के लिए to go ahead and reproduce and bring the next generation of gharials. समझ रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है पर बहुत ही क्रिटिकल कॉन्सेप्ट है। अब आगे बढ़ने से पहले ये देखते हैं कि आज के दौर में अभी भी चैलेंजेस क्या क्या है और क्या क्या प्रॉब्लम्स को एड्रेस करने की जरूरत है। तो क्योंकि आपको रिवर प्लस रिवर बैंक्स दोनों आपको इंश्योर करना, उनका सैंक्टिटी मेंटेन करना है, which means काफी सारे इंटरवेंशंस छोटे छोटे लेवल पे आपको इंश्योर करने की जरूरत है। उनमें से प्रमुख है ऑब्वियसली आपका आर्टिफिशियल सैंड माइनिंग या जो सॉरी इलीगल सैंड माइनिंग जो चलता है, उसे आपको रोकने की जरूरत है। इनफैक्ट कंप्लीट लगाम लगाने की जरूरत है। क्यों? क्योंकि वही सैंड इवेंचुअली रिवर का कैरेक्टरिस्टिक, रिवर का कोर्स, साथ ही साथ नेस्टिंग स्पेस फॉर the gharial मेरे लिए प्रोवाइड करता है, राइट। सिमिलरली आप देखेंगे कि usage of the river for various other purposes, चाहे वो इरिगेशन के लिए हो। ये देखिए आपके इरिगेशन के पाइप्स चंबल रिवर से निकल के जा रहे हैं। Not just changing the whole character of this place but then robbing this place. अब ये जगह घड़ियाल यूज नहीं करेंगे, उनके लिए एक सेफ स्पेस बनाने की जरूरत है। अब इसके लिए और क्या क्या कर सकते हैं? फॉर एग्जाम्पल काफी सारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज मैंने आपको बताया, वहां पे चंबल था, राइट, you have Satkosia. क्या हम इन घड़ियाल के नंबर्स को इंक्रीज कर सकते हैं, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज को इंक्रीज कर सकते हैं? क्योंकि आए दिन देखा गया कि ये काजीरंगा के पास में भी मिला है, आए दिन कॉर्बेट के पास में भी पाया गया है। इनफैक्ट रिसेंटली पाकिस्तान में इंदस वैली में, इंदस रिवर के पास में, जहां पे कि ये माना जा रहा था कि अब घड़ियाल एक्सटिंक्ट हो गया है, वहां पे confirmed W W F World Wildlife Fund for Nature Pakistan ने यह बताया है कि वहां पे घड़ियाल का प्रेजेंस रजिस्टर किया गया है। नेपाल में चितवन नेशनल पार्क के आसपास, पार्वती रिवर के आसपास आपको मिल जाएगा घड़ियाल। बांग्लादेश में भी घड़ियाल का प्रेजेंस अब देखा गया है। तो क्या एक तरीके से एक कोलैबोरेशन इंटरनेशनल लेवल पे, जैसे कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, क्या एक भारत लेड, इंडिया लेड एक कोलैबोरेशन हो सकता है हमारे घड़ियाल के लिए? क्योंकि इनका प्रोटेक्शन रिवर के ऊपर डिपेंडेंट है और रिवर बॉर्डर्स नहीं देखती, right my friends. So similarly आप देखेंगे कि जो डिफरेंट इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स हैं हमारे रिवर के आसपास, वो सारे घड़ियाल को एट थ्रेट लाते हैं। तो अब आप ये समझने में आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा कि वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, यही तरीका है, यही मेथड है जिससे कि हम अप्रोच करते हैं अपने किसी भी सिविल सर्विसेज के क्लास में। तो अगर आप मेरे साथ ऐसे ही जुड़ना चाहते हैं for more of such courses जो आपके कोर्स से लिंक्ड हो, जो कि मैं आपको पहले इकोटोन और इकोनिश और इकोसाइड के बारे में बताऊं, and then go ahead and cite this as an evidence, मेरे साथ जुड़िए, यूज करिए code B A L I V E. Study I Q के वेबसाइट जाइए, आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये लिंक मिल जाएगा, और अपना लैंग्वेज चूज करिए and use the code once again B A L I V E.
ठीक है friends, coming back to the discussion, so what is needed now? सबसे पहला, सबसे इंपॉर्टेंट, आज के टाइम पे पांच वाइल्ड लाइफ, पांच सेंचुरीज हैं हमारे जहां पे घड़ियाल पाए जाते हैं। क्या हम जाके इनको इंक्रीज कर सकते हैं? क्या मेटा पॉपुलेशन इंक्रीज कर सकते हैं? Second, international collaboration. ये देखा गया है कि एल ए जू, लॉस एंजलिस का जू, अब बिहार सरकार के साथ जाके घड़ियाल Conservation के लिए कोलैबोरेट कर रहा है। क्या भारत और नेपाल इस तरह का एक Conservation मैकेनिज्म सोच सकते हैं? Right. So this is the entire focus of the lecture to give you an end to end perspective. ठीक है, अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी शंका हो, आप मेरे साथ जुड़ेंगे नीचे कमेंट बॉक्स में या फिर मेरे इंस्टाग्राम चैनल पे। पर for those of you friends who are interested to go ahead and access the P D F of this entire lecture, मैं आपके लिए पूरा का पूरा पीडीएफ अवेलेबल कर दूंगा मेरे टेलीग्राम पे। उसका नाम है भुवन study iq. ये स्कैन करिए, आप पहुंच जाएंगे डायरेक्ट वहीं पे, राइट। और आपका इंस्टाग्राम पे आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, same name Bhuvan study I Q. कोई भी डाउट हो, कोई भी ग्रीवेंस हो, कोई भी शंका हो, I'll be more than happy to solve it for you, right? And for those of you friends who are preparing for the civil services, देखिए अब अगले साल का प्रिपरेशन का बहुत उत्तम टाइम है ये, that you give yourself the best opportunity. आप अपने आप को करीब बारह से अट्ठारह महीने दे सकते हो of dedicated, focused, strategized study. और उसके लिए आपको एक पहले प्लान की ज़रूरत है, रिसोर्सेज की ज़रूरत है, एक स्ट्रैटेजी की ज़रूरत है कि पहले कैसे आप क्या पढ़ेंगे, कैसे अप्रोच करेंगे, कैसे आंसर राइटिंग अप्रोच करेंगे, कैसे क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच करेंगे, क्या आपके सोर्सेज होने चाहिए, पीवाईक्यू से आपको क्या इंफॉर्मेशन समझना है। All of that is a tough job. If you are doing it on your own, you have my best wishes. But अगर आपको लगता है कि if you require help and if you would like to go ahead and engage with one of the most outstanding teams in this field right now, you can go ahead and do so. Sign up for the G S Foundation course. इसके क्लासेस बहुत जल्दी शुरू हो रहे हैं, which is why I will suggest कि you make haste when the sun shines, right? Use the code once again B A L I V E in the studyiq payments page. Study I Q के पेमेंट पेज पे यूज करिए कोड बी ए लाइव और ले जाइए अपने लिए एक बहुत अच्छा सा डिस्काउंट। और साथ ही साथ मैं जुड़ूंगा आपके साथ in the classes of environment, geography, disaster management and C SAT reading comprehension. और मेरे obviously esteemed co-faculties will take care of the other subjects for you. So this is the best time again, जो लोग अभी भी उन्नीस बीस के uh, से फेज में रहेंगे, yes, make up your minds, sign up A S A P. Okay, and for those of you who are preparing for any other examination, specially छब्बीस मई दो हज़ार चौबीस अप्रोचिंग है, टेस्ट सीरीज अगर अभी तक आपने शुरू नहीं किया है तो आप एक रिस्की मनूवर कर रहे हैं। You should be having test series, you should be going solving questions, और सॉल्विंग के साथ साथ एनालिसिस पे भी फोकस करेंगे आप।
अगर तीन घंटे का क्वेश्चन सॉल्विंग आपको लग रहा है, वैसे तो लगने चाहिए उससे कम, पर अगर आप फिलहाल के लिए मॉक्स के लिए आप थ्री आवर्स दे रहे हो कि मैं पूरा का पूरा सवाल लगाने का कोशिश करना चाहता हूं, तो आपको ऑलमोस्ट इक्वल टाइम देना पड़ेगा एनालिसिस के लिए। Remember friends, it is always important to know the mistakes that you make. If you know your mistakes, you will not make them, right? So go ahead and engage with these courses. अगर आप इस साल के लिए हैं, छब्बीस मई दो हज़ार चौबीस के लिए हैं, या फिर आप आर बी आई के एग्जामिनेशन के लिए हैं, this book is also on sale on the Study I Q website. All you need to do to get discount on all of these courses, only use the code B A L I V E. Right my friends, चलिए मैं मिलूंगा आपसे बहुत जल्दी एक और वीडियो के साथ। आप अपना फीडबैक, अपना सजेशन, अपने कमेंट्स मेरे लिए छोड़ दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। जाने से पहले मेरा आग्रह रहेगा, please do consider liking this video. Till I see you very soon in another presentation, this is Bhuvan saying bye.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।